अम्रोहा की नगर कोतवाली इलाके में एक युवक ने घरेली विवात के चलते स्विसाइट कर लिया। युवक का शव उसके ही कमरे में लटका मिला। काफी देर तक जब दर्वाजा नहीं खुला तो परिवार के लोग छट के रास्ते से कमरे में उसे तो देखा कि युवक फंदे से लटक रहा है। इसके बाद परिवार के लोगों ने दर्वाजा तोड़कर कमरे के अंदर गएं और शव को नीचे उतारा लेकिन तक तक युवक की सांसे रुक चुकी थी। दरसल ये पूरा मामला मरोहा नगर कोतवाली लाके के महला इश्लाम नगर का है महले मे अज़्दूर साकिर का परिवार रहता है। फुदवार सुबह साकिर के 35 वर्षिय बेटे महमद जिशान का शव उसके ही कमरे में लटका मिला। बताया रहा कि महमद जिशान शराब पीने का आदी था। शराब पीने को लेकर रोजाना उसके घर में वाद दिवाद होता र गया। मामले में थाना प्रभारी राजेश कुमार तिवारी ने बताया कि युवक ने सुसाइट किया है सो कब्जे में लेकर पीम के लिए भेज दिया गया है। वैधानी कारवाई की जा रही है।